नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम योगेश है और ये सबसे पहले तो मैं आप लोगों को नमस्कार करना चाहता हूँ और ये मेरा पहला वीडियो है जिसमें मैं आपको एक मोबाइल फ़ोन के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शंस देने जा रहा हूँ। ये मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था और अमेज़न पे ये Coolpad Note 5 ये फ़ोन, इसका मार्केट में काफ़ी अच्छा नाम चल रहा है, बहुत ही अच्छा इसका बॉक्स भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और बात करें इस फ़ोन के फ़ीचर्स के बारे में तो मैं आपको बेसिक फीचर्स बता देता हूँ। इस फ़ोन में जो फ्रंट Camera है वो 8 मेगापिक्सल का है और रेयर Camera 13 मेगापिक्सल का, थर्टी टू जी बी की इंटरनल स्टोरेज है फ़ोन में। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर जो है कि आपको फ़ोन के साथ चार जी बी की रैम, यानी कि फोर जी बी रैम, जो कि आपको बहुत ही अच्छी स्पीड देगी, आपका फ़ोन हैंग नहीं करेगा या स्पीड की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपके फ़ोन के साथ। फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है, आप अपनी डिवाइस को फिंगरप्रिंट के थ्रू भी अनलॉक कर सकते हैं। Android Marshmallow 6.0, metal body, 2.5D curve display, इसका जो डिस्प्ले है वो कर्व डिस्प्ले है और ये सिर्फ अमेज़ॉन पे Exclusive सेल में अवेलेबल है और इसका प्राइस ग्यारह हज़ार रुपये की रेंज में ये आपको फ़ोन मिलता है। और दोस्तों ग्यारह हज़ार रुपये इस फ़ोन के फ़ीचर्स के हिसाब से आ, मुझे तो नहीं लगता कि ये कुछ ज़्यादा है। तो चलिए दोस्तों इसे अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि हमारे इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें निकलती हैं। तो जैसे कि हम देख सकते हैं दोस्तों, ये सबसे पहले इसमें एक हमारा फ़ोन दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। मुझे लुक बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये पूरी मेटेलिक फिनिश है और बहुत ही अच्छा फ़ोन। ये फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया हुआ है, ये Camera है, ये 13 मेगापिक्सल Camera है और ये एलईडी फ्लैश है। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रंट कैमरे के लिए भी आपको फ्लैश दिया हुआ है और ये इसका फ्रंट Camera है। ये स्पीकर दिया हुआ है, यहाँ पर तीन बटन दिए हैं, बैक और क्लोज और होम बटन का। और यहाँ पर इसका चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है, इसके बगल में ही इसका माइक दिया हुआ है। और ये फ़ोन पूरी तरीके से पैक्ड है दोस्तों, आप इसे ओपन नहीं कर सकते। अगर आपको उसमें सिम डालना है तो आपको यहाँ पर एक पिन जो देखिए आप देख सकते हैं, ये पिन दिया गया है, इस पिन के थ्रू ही आप स्लॉट को निकालेंगे और उसमें आप अपना सिम लगा सकते हैं। तो दोस्तों फ़ोन पूरा फुल्ली मेटल है और इसका काफ़ी स्लीक मॉडल है, बहुत ही अच्छा, मुझे लुक तो बहुत अच्छा दे रहा है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इसके बॉक्स में और आपको क्या-क्या मिलता है। ये देखिए आपको एक सिम रिमूव करने के लिए ये पिन दिया है, इस पिन से आप अपने सिम को लगा सकते हैं। उस ट्रे को निकालने के लिए आपको इस पिन की मदद लेनी होगी। और ये दोस्तों यहाँ पर एक डेटा केबल है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। मुझे तो इस डेटा केबल की क्वालिटी बहुत ही अच्छी समझ में आ रही है। आपको लगेगा कि ये एक बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ बनाई गई है। हेडफोन्स हैं दोस्तों जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हेडफोन्स दिखाई दे रहे हैं। आप ये इन ईयर टाइप हेडफोन्स हैं, आपने देखे होंगे। इस पर रबर के कुशन होते हैं इसमें और ये आपके कानों के अंदर आराम से फिट हो जाता है। और एक ट्रैवल चार्जर है यहाँ पर जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। मैं कहूँगा कि प्रोडक्ट में किसी भी चीज़ की क्वालिटी के साथ कोई समझौता नहीं किया गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से बनाया गया। और ये जो चार्जर है ये काफ़ी फास्ट तरीके से आपके मोबाइल को चार्ज करेगा क्योंकि ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करने वाला फ़ोन है। तो ठीक है दोस्तों, ये एसेसरीज़ की बात हो गई। आपको फ़ोन में एक साल की वारंटी कंपनी की तरफ से दी जाती है। और एसेसरीज़ की बात करें तो सभी कंपनियों के साथ एसेसरीज़ की वारंटी सिर्फ और सिर्फ छः महीने की होती है, इस बात को ध्यान में रखें दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं फ़ोन की और हम फ़ोन को ऑन करने की कोशिश करेंगे। तो ये देखिए फ़ोन इस तरह के से ऑन हो रहा है। तब तक मैं आपको इसकी पूरी डिज़ाइन जूम कर कर पास से दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये 3.5 mm का जैक यहाँ पर दिया गया है और फ़ोन में हर तरह के सेंसर्स भी अवेलेबल हैं। ऐसी कोई कमी फ़ोन में नहीं छोड़ी गई है कि आप इसे किसी भी तरीके से फेल कर सकें। और मैं कूल पैड के बारे में आपको एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ बता देना चाहूँगा कि इसे वीडियोकॉन के थ्रू ही मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक है। ये दोस्तों ये ए, मतलब कोई ऐसी कंपनी नहीं कि आप इस पर भरोसा ना कर सकें, वीडियोकॉन इसे मैन्युफैक्चर करता है। तो ये फ़ोन हमारा होम स्क्रीन पर आ चुका है क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी सेटअप कर चुका था और मैंने अपने जियो का फोर जी सिम इसमें पहले से ही इंसर्ट कर रखा है। तो दोस्तों जैसा कि बात करते हैं इसकी फ़ोन की प्रोसेसिंग तो बहुत ही अच्छी है, मैंने जैसा कि बताया था, और इसका टच बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही स्मूथ वर्किंग है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। आप देख सकते हैं फ़ोन पर यहाँ पर एच डी, मतलब कि आपको ये फ़ोन जो है ये ट्रू एच डी वोल्टी पर रजिस्टर होगा, मतलब ये फुल वोल्टी एच डी फ़ोन है। आपको मैं वोल्टी एच डी का एक बहुत अच्छा फीचर बताना चाहूँगा कि आप वोल्टी फ़ोन उसे कहते हैं जो कि किसी दूसरे यूज़र के पास, जिसके पास वोल्टी फ़ोन होगा और अगर वो जियो का यूज़र है तो आप उसे बिना डेटा खर्च करे, मतलब डेटा ऑफ करके भी आप उसे video call free of cost कर सकते हैं। आपको इसके लिए कोई भी चार्ज पे नहीं करने पड़ेंगे। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं ये स्लाइड करने पर इसका मेन्यू ऑप्शन खुलेगा और इसमें काफ़ी चीज़ें पहले से ही इनबिल्ट दी गई हैं, जैसे कि आपको क्लीन मास्टर अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है। क्लीन करने के लिए इसमें ऑलरेडी एक सॉफ्टवेयर दिया गया है। कूल मैनेजर करके एक ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, म्यूज़िक के लिए है, वीडियो प्लेयर है और फाइल मैनेजर भी इसके अंदर इनबिल्ड ही है। कुछ गेम्स हैं जो प्रीलोडेड हैं, अमेजन की ऐप आपको इसके साथ मिलती है। और मैं आपको इसके कॉलिंग फीचर के बारे में दिखाता हूँ कि जब आप कॉल करेंगे तो आपको किसी भी यूज़र को डायरेक्ट वीडियो कॉल करने का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई पड़ता है। अगर आप किसी जियो यूज़र को अपने जियो से फ़ोन करेंगे तो आप बिना डेटा ऑन करे उसे सीधा वीडियो कॉल कर सकते हैं। ऐसा फीचर इस फ़ोन में ख़ास तरीके से मैं आपको इससे इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। तो दोस्तों बात करते हैं फ़ोन के कॉन्फ़िगरेशन की। तो चलिए मैं इसके सेटिंग्स ऑप्शन में जाता हूँ और सेटिंग्स में आपको दिखाता हूँ कि इस फ़ोन में क्या-क्या ख़ास चीज़ें हैं। वाईफाई है, ब्लूटूथ है और डेटा के लिए सारे ऑप्शंस, ब्राइटनेस और डिस्प्ले भी आप इसमें कर सकते हैं। बैटरी जो है, हाँ बैटरी के बारे में आपको बताना चाहूँगा, चार हज़ार दस एम ए एच की बैटरी है, जिससे कि आपको बैटरी बैकअप के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हालांकि इसमें 5.5 इंच का डिस्प्ले है, उसके बाद भी आपको ये बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप प्रोवाइड करने के लिए ये फ़ोन सक्षम है, आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि फ़ोन में इसमें मार्शमेलो एंड्रॉयड का वर्जन दिया गया है, क्वालकॉम टेक्नोलॉजीज़ का एट कोर का प्रोसेसर, डेढ़ गीगाहर्ट्ज़ का, वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर इसमें दिया गया है। रैम दोस्तों आप देख सकते हैं चार जी बी की रैम, चार जी बी रैम का मतलब जो हैवी यूज़र्स हैं, जैसे कि जो गेमिंग ज़्यादा करते हैं या फिर फ़ोन का हैवी यूज़ करते हैं, बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर चलाते हैं, तो मेरे ख्याल से उन्हें इस फ़ोन के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि चार जी बी की रैम फ़ोन के लिए बहुत ही अच्छी रैम मानी जाती है। थर्टी टू जी बी का फ़ोन के साथ इनबिल्ड मेमोरी आपको मिलता है और यूज़र मेमोरी आप मतलब जो अपने यूज़ में ला सकते हैं वो आपके लिए होगी लगभग इक्कीस जी बी की यूजेबल मेमोरी। और आप एक टाइम पे इस फ़ोन पे दो फोर जी सिम लगा सकते हैं और आप एक फ़ोन और एक मेमोरी कार्ड फ़ोन में एक साथ नहीं लगा सकते, क्योंकि ये एक हाइब्रिड सिम स्लॉट का फ़ोन बनाया गया है। ज़्यादातर फ़ोन मार्केट में आजकल हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ ही आ रहे हैं। तो मैं बात करूँ इसके रेजोल्यूशन की, आपकी पिक्चर क्वालिटी उन्नीस सौ बीस इंटू एक हज़ार अस्सी के पिक्सल्स पे आपको ये वीडियो दिखाएगा, मतलब कि फुल एच डी को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। वीडियो के साथ आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, गेमिंग के साथ आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बैटरी के साथ आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कॉल करने के लिए आप जियो में पूरी तरह से फुल्ली वोल्टेज सपोर्टेड फ़ोन ले रहे हैं और इस रेंज में मुझे नहीं लगता कि इससे अच्छा फ़ोन आपको मार्केट में अभी अवेलेबल है। एम आई के फ़ोन्स की अगर इससे कंपेयर करें तो एम आई के फ़ोन्स में अगर आप और ज़्यादा रेंज में जाते हैं तो ही आपको 5.5 स्क्रीन पर एक अच्छा रेंज मिलेगा, नहीं तो ये फ़ोन इस रेंज में बहुत ही अच्छा है। और सबसे ख़ास बात दोस्तों कि इस फ़ोन में आपको फ्रंट कैमरे के साथ एलईडी भी मिलता है और इसमें बैक में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है। आप फिंगरप्रिंट से अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं और इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। 3.5 पॉइंट mm का जैक यहाँ पर दिया गया है। आप इसमें अच्छे साउंड का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। साउंड अच्छा है फ़ोन का, मैंने चेक किया है। तो दोस्तों, ये था मेरी तरफ से Coolpad 5 का पूरा रिव्यू। आशा करता हूँ कि आपको ये रिव्यू देखकर काफ़ी मदद मिलेगी और आप इस फ़ोन के बारे में और इसके स्पेशल फीचर्स के बारे में अच्छी तरह जान पाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, नमस्कार। और आप मुझसे कोई भी क्वेश्चंस करना चाहें तो नीचे कमेंट पे कर सकते हैं और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।